नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। गुजरात की तरह ही हरियाणा में भी ड्राइव थ्रू वैक्सीन अभियान चल रहा है। इसके तहत लोगों को उनके वाहनों में ही एंटी कोविड इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं। आज पंचकूला में प्रशासन की टीमें ड्राइव थ्रू के जरिए आने वाले लोगों को कोविड वैक्सीन की डोज देते देखे गए।
ड्राइव ऑन व्हील्स किया है, ये थोड़ा अच्छा इसलिए भी क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो रखी है, तो इसमें भीड़ भी नहीं हुई और हमको थोड़ा इजी तरीके से सबको लग भी गई, सो हमको प्रॉब्लम भी नहीं हुई कोई। बस ये है कि एक बार ऐसी ड्राइव और होनी चाहिए जिनके पास गाड़ी नहीं है उनके लिए भी, तो ताकि मतलब सब तरह के लोगों को कवर किया जा सके। सो ओवरऑल काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था यहाँ पे।
वहीं एक युवक ने कहा, ड्राइव थ्रू वैक्सीन एक अच्छी मुहिम है, इसमें संक्रमण फैलने का डर नहीं होता, सोशल डिस्टेंसिंग बनी रहती है। मुझे तो आसानी से वैक्सीन लग गई। लोगों को पहले इसके लिए रजिस्ट्रेशन कराना होता है।
इस प्रकार से आज पूरे देश के अंदर वैक्सीन की डिमांड बढ़ी है और लोगों का विश्वास बढ़ा है। अब लोगों के अंदर ये एक इच्छा है कि वो वैक्सीनेशन कराएं और उस दृष्टि से बहुत सारे लोगों की डिमांड आ रही थी कि वैक्सीनेशन जल्दी से जल्दी हो। तो हमने यहाँ पर पंचकूला के अंदर ये ड्राइव थ्रू वैक्सीनेशन का एक नया एक्सपेरिमेंट आज शुरू किया है और मुझे लगता है कि बहुत अच्छा इसका रिस्पांस मिल रहा है। सुबह से ही सैकड़ों की संख्या में गाड़ियां और गाड़ियों में बैठे लोग जो रजिस्ट्रेशन करा करके यहाँ पर आए हैं। हमने एक कंडीशन रखी थी कि जो भी रजिस्ट्रेशन कराएगा उन्हीं को हम यहाँ पर टीकाकरण करेंगे। तो उस दृष्टि से बहुत सारे लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया और आज 9 बजे इस अभियान की शुरुआत की है। पहले हमारा ये था कि इसको हम 12 बजे तक कंटिन्यू करेंगे क्योंकि 12 बजे के बाद दोपहर को मौसम का था, लेकिन आज मौसम ठीक है। मैंने अधिकारियों से कहा है कि इस वैक्सीनेशन ड्राइव को 9 बजे से 4 बजे तक कंटिन्यू रखें और 4 बजे जितनी गाड़ियां लाइन में लग जाती हैं उनको 6 बजे तक हम वैक्सीनेशन करेंगे।
दरअसल स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज का कहना है कि हरियाणा में 5000 टीमें घर घर जाकर कोरोना जांच कर रही हैं। ये टीमें पता लगाती हैं कि लोगों को कोरोना तो नहीं हो रहा। उन्होंने कहा कि इसके तहत अब तक 3 लाख परिवारों की स्क्रीनिंग हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा, हमारे पास अब 12,000 के करीब बिना ऑक्सीजन वाले बेड खाली हैं। इनके अलावा 4,274 ऑक्सीजन बेड भी खाली हैं। आईसीयू वाले 691 ऑक्सीजन बेड खाली हैं और 242 वेंटिलेटर खाली हैं। आपको बता दें, स्वास्थ्य मंत्री के मुताबिक बेहतर व्यवस्थाओं के कारण प्रदेश में कोरोना के मामले में कमी आ रही है और ठीक होने वाले लोगों की संख्या तेजी से बढ़ रही है।
अब प्रदेश में किसी चीज़ की कमी नहीं है। उन्होंने बताया कि हरियाणा सरकार द्वारा गांव कस्बों में कोरोना मरीजों की पहचान के लिए घर घर टीमें भेजने का फैसला लिया था, जिसके तहत रोजाना करीब 5000 टीमें घर घर जा रही हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।